हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वर्कशीट। आज की वर्कशीट है आपकी वर्कशीट नंबर 172 हिंदी की वर्कशीट है, क्लास फिफ्थ की 18 फरवरी आज की आपकी डेट है, रिमझिम बुक से ली गई है। पाठ का नाम है स्वामी की दादी। यहाँ पे आपको अपना नेम और यहाँ पे आपको अपने टीचर का नेम फिल करना है, ठीक है स्टूडेंट। तो चलिए आगे चलते हैं। प्यारे बच्चों, आशा है कि आप सभी ने स्वामी की दादी को को पाठ से ध्यान से पढ़ा होगा। स्वामी अपनी दादी को अपने मन की बातें बताकर बहुत खुश होता है। यह बात इस तरीके से भी कही जा सकती है कि दादी को अपने मन की बात बताकर स्वामी की खुशी का ठिकाना नहीं रहता था, है ना। यहाँ खुशी का ठिकाना ना रहना एक मुहावरा है। क्या है बच्चों? एक मुहावरा है जिसका अर्थ है बहुत खुश होना। मुहावरे का प्रयोग से बात अधिक रोचक और आकर्षक बन हो जाती है, है ना। तो आज हम बेसिकली क्या पढ़ने वाले हैं बच्चों, आपको क्या समझ में आया? आज हम मुहावरों के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपका, नीचे दिए गए चित्रों को देखकर मुहावरा पहचानिए और वाक्यों में प्रयोग कीजिए। देखिए फर्स्ट आपको दिया गया है ईद का, यहाँ पे किसका चित्र बना है? चांद का। तो ईद का चांद होना। जब से मोहन ने दूसरे शहर में अपनी दुकान खोल ली है तब से वह तो ईद का चांद हो गया है। ईद का चांद का मतलब होता है गायब हो जाना, मतलब बहुत ही कम दिखना, बहुत ही कम। और दूसरा है आपका दांत खट्टे करना, आँख का तारा होना, ठीक है, घी के दिए जलाना। तो ये जो है मैं आपको सेंटेंस अभी दिखा देती हूँ, ठीक है, वहाँ से आप कर लीजिएगा। ये देखिए बच्चों, ये है आपका आँख, आँख का तारा होना। आगे क्या आ रही, बच्चा माँ बाप की आँखों का तारा होता है, है ना। कौन होता है? आज्ञाकारी बच्चा, ठीक है। तो आज्ञाकारी बच्चा क्या होता है? आंखों का तारा होता है। तो ये आप लिख सकते हैं सेंटेंस में। ऐसे दूसरा है आपका दांत खट्टे करना। तो भारतीय, भारतीयों ने स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेजों के दांत खट्टे कर दिए। आगे चलते हैं, घी के दिए जलाना, ठीक है, जिससे तुम्हारी बार बार ठनती रही वह बेचारा कल शाम कूच कर गया, अब क्या है घी के दिए जलाओ। तो ये जो आपके सेंटेंसेस हो गए, ठीक है। तो चलिए चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ बच्चों। सेकंड क्वेश्चन है आपका नाक में दम करना। इस मुहावरे का अर्थ बहुत परेशान करना। नाक अपने शरीर का एक अंग है। नाक या शरीर के अन्य अंगों के से जुड़े हुए मुहावरे लिखिए और उनका वाक्यों में परिवर्तन कीजिए। जैसे पेट में चूहे दौड़ना, भूख के कारण स्वामी के पेट में चूहे दौड़ने लगे। तो चलिए इसका उदाहरण दिखाते हैं आपको बहुत सारे। कि देखिए बच्चों, आप ये लिख सकते हैं अंग अंग मुस्कुराना, बहुत प्रसन्न होना, परीक्षा में सफल होने के कारण अपूर्व के अंग अंग मुस्कुरा रहा था। आंख दिखाना, गुस्से से देखना, जो हमें आंख दिखाएगा हम उसकी आंखें फोड़ देंगे, है ना। तो इस तरीके से जो है आप लिख सकते हैं। अंगूठा दिखाना, देने से साफ इनकार करना, है ना, आंखें, आंखों से गिरना, सम्मान, सम्मान रहित हो जाना, ठीक है। तो ये आप कर सकते हैं। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
देखिए यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन है आपका, पाठ में आए इन वाक्यों को बोलकर पढ़िए और गहरे रंग के शब्दों में शब्दों को लिंग बदलकर वाक्यों में दोबारा लिखिए। तो उदाहरण के लिए राजम ने पिता एक, राजम के पिता एक जंगल में डेरा डाले हुए थे, राजम की माँ जंगल में डेरा डाले हुई थी। तो इस तरीके से आपको जो है यहाँ पे लिंग बदलना है। तो जब वह मेडल तुम्हारी बुआ जी को दिया, मैंने वह मेडल तुम्हारी बुआ जी को दिया, मतलब मैंने वह मेडल तुम्हारे फूफा जी को दिया। बुआ को हम क्या बोलते हैं? फूफा। चलिए मैं आपका जो है यहाँ पे कलर चेंज कर देती हूँ। क्या बोलोगे आप? यहाँ पे क्या लिखोगे? फूफा। ठीक है, फूफा जी। ये बाकी का सारा सेंटेंस ऐसे रहेगा, बुआ हट के यहाँ पे फूफा जी आ जाएगा। ठीक है, दादी जी काफ़ी प्रभावित हुई, दादी जी नहीं, यहाँ पे क्या आएगा आपका? दादाजी काफ़ी प्रभावित हुए। ठीक है, यहाँ पे क्या लिखोगे? हुए, हुई नहीं आएगा, यहाँ पे क्या आएगा? हुए। ठीक है स्टूडेंट्स, दो शेर राजम पर झपटे थे, है ना, तो यहाँ पे क्या आएगा? दो शेरनी राजन पर झपटी थी, हाँ, तो क्या आएगा? झपटी थी, मतलब झपटी कैसे लिखेंगे आप? ऐसे ही झपटी थी। ठीक है ना। अब आगे चलते हैं। वह तो बहुत प्यारा लड़का है, वह तो बहुत प्यारी लड़की है, प्यारी और लड़की। ठीक है, यहाँ पे ई की मात्रा, यहाँ पे भी ई की मात्रा। दादी जी राजा की कहानी सुनाते, सॉरी हाँ, दादी जी राजा की कहानी सुनाते हुए सो गई। दादाजी सॉरी दा, दादी जी रानी की कहानी सुनाते हुए सो गई। राजा की जगह क्या आ जाएगा बच्चों? रानी। ठीक है ना, तो ये आप कर लेंगे। चलिए फोर्थ चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। फोर्थ क्वेश्चन में क्या दिया गया आपको? यहाँ पे दिया गया आपको अपने स्वामी, आपने स्वामी के मित्र राजम के बारे में पढ़ा, स्वामी उसे बहुत प्रभावित था। फर्स्ट, क्या आप भी कभी किसी से इतना प्रभावित हुए हैं? यदि हाँ तो बताइए किससे और क्यों। तो आपको बताना है कि आप कभी किसी से इतना प्रभावित हुए हैं। प्रभावित का मतलब होता है कि जैसे उसके काम से खुशी होना, है ना, खुश होना। तो अगर आप किसी फ्रेंड से या फिर मम्मी से पापा से ऐसे कभी हुए हैं तो किससे हुए हैं और क्यों हुए हैं, ये आपको बताना है। ठीक है ना। अपनी कल्पना से राजम का एक चित्र बनाइए और उसकी कुछ विशेषताएं भी लिखिए। ठीक है स्टूडेंट्स, देखिए मैंने यहाँ पे आपको जो कुछ आंसर दिए हैं। फर्स्ट, हाँ मैं अपने मित्र से बहुत प्रभावित हूँ कि वह पढ़ाई में बहुत अच्छा है और वह बहादुर भी है और दूसरों की मदद भी करता है। ठीक है, और राजन की विशेषता आप लिख सकते हैं, राजन पढ़ाई में तो अच्छा था परंतु वह झूठ भी बोलता था। ठीक है, तो ये जो है आप एक राजन का चित्र बनाएंगे, कैसा भी जो आपको बना सकते हैं खुद इमेजिन करके, खुद सोच के, तो वो आपको चित्र बनाना है। ठीक है, तो चलिए इसमें जो है आपको पे, page number one twenty one twenty eight और वन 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 एट ये आपको फिल करना है, ठीक है। अब देख लेते हैं अभिभावक खेल का सुझाव दिया गया है, बच्चों के साथ मिलकर पहचानो कौन का खेल भी खेला जा सकता है। इससे घर के एक सदस्य को दूसरे सदस्य की विशेषताएँ बताते हुए कुछ पंक्तियाँ बोलनी होगी और बाकी सदस्यों को अनुमान लगाना होगा कि वे पंक्तियाँ किसके लिए बोली गई हैं। इस खेल के माध्यम से बच्चों को सिखाएँ कि हम दूसरों के सद्गुणों की प्रशंसा करनी चाहिए और उन गुणों को अपनाते हुए प्रयास, अपनाने का प्रयास भी करना चाहिए। तो बच्चों, यदि आपके आज की WORKSHEET मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बच्चों, टेक केयर।